बंदे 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 नौ यूर आर्मी फेस्टिबल दोहजार चौबीस प्यात के समारों में प्रदेश सरकार में मेरे बरिश्ट सहयोगी जल्द सक्ती मंत्री से स्वतं प्रदेश सिंग्दी लेक्टनेल जनरल अनेस राधा सुप्रमाणी जो सी इनसी सेंटरल कमांड लेक्टनेल जनरल शी मुकेश चड़ाजी चीप आपिस्टाप प्रदेश की मुठ्य सचीव सी दुर्गाश संकर मिस्टर जी प्रदेश की मुख्य मंत्री काराले की सलाकार स्यवनीज कुमार अवस्ती जी कारिक्रम में पस्तित प्रदेश सरकार की पूरो मंत्री डॉक्तर महंद्र सिंग्जी आज के समारों में पस्तित भारतिय सेना के अमारे सभी अधिकारिकान हमारे सभी बहात्र जवान समारों में पस्तित हमारे सभी सम्मानित अतितिकन पूकस्तित महानुभाव और युवासात्यों मैं सबसे पहले आज के समारों के लिए भारतिय सेना को फिर्दै से बदाई देते वे इसके इस वर्ष के आयोजन के लिए प्रदेश की राज़धानी लखनों मैं सिक तेंटर कमांड को चुना गया है इसके लिए आदरिय प्रभान मंत्री जी का आदरिय रक्सा मंत्री जी का और भारतिय सेना का हिर्दे से आभार रिप्ट करता हो नौयोन आर्मी फेस्टिवल 2024 के आज के समारों में यहां पर आकर के मुझे आनन्द के अन्भूती हो रही है यहेरे ले इस लेवी नहें तुकून है कि देश की आवादी के सबसे बड़े राध्य है उक्तर प्रदेश के हमारे युवाओं को नस्दीक से भारतिय सेना को जानने उनके सौर और प्राकर्म को नस्दीक से पहचानने का उसर प्राप्त होगा यहां पर अवी तो प्रदर्सन हमारे सिक रेजिमेंड से जुड़े वे इन बहाद्बूर जवानों ने दिखाया है भारत की प्राचीन युद्धकरा कैसे उस काल खंड में हमारे यहां पहले से ही युवाओं को इसमें पारंगत करके आक्रांताओं का जवाब देने के लिए कैयार किया जाता था और मुझे प्रसंता है कि भारत की प्राचीन युद्धकरा को आज भारतिये सेना ने अपना हिस्सा बना करके नकेवल उसे सम्मान दिया बलकि सिक्गु गुर्वों के प्याग और मैंदान को भी एक नई पेड़ा के रूप में पुरे भारत भाष्यों के सामने रख करके तो स्वरोच बिल्दान को सम्मान देने का काम किया है यहाँ पर सेना के इस प्रदर्शनी को भी हम सब को देखने का उसर प्राप्त हो रहा है जिसके मात्यम से सेना की सक्ति सेना का प्राक्रम और राष्ट भक्ति की निश्टा को हमें नजदीक से जानने और समझने का उसर प्राप्त होगा यह मौटसों सेना के हप्यारों साजों सामान कारे सैली कारे कुसलता और उन प्रंप्राओं को जानने का एक अच्छा उसर है जो अफसर जिन से हम लोग सामाने पहाँ अनविक्ते से रहते हैं भारतिय सेना 140 करोड भारत वाज़ियों के गौरों की प्रतीक है देश वाज़ियों की ताकत को जानते हैं उसके टूट कि स्वास रखते हैं और जब सेना और आम जन्वानस एक दूसरे के साथ मिल करके कारे करते हैं तो पैणाम कई गुना अधिक लाने में सबलता अप्राप्त हो सकती है भायों बेनों हम सब को इस मारे में अवज से गौरों के नवूती होती हैं कि उत्तर देश वीरों की भूमी है देश की सुरक्षा के ले और लडाई में हमारे जवानों ने में तुकूर योगदान दिया है अनेक वीरों ने अपने सौर और प्राकर्म से देश की सुरक्षा करते हुए प्रदेश का गौरों भी बढ़ाया है प्रदेश सरकार सेवारत सेनिकों और सेवा से निप्रिच सेनिकों और भी मारियों के कल्यान के ले पूरी प्रत्वचता के साथ काले कर रही है देश की सीमाओं की रख्षा करने में अपने प्राणों की आउती देने वाले सेनिकों के परीजनों को प्रदेश सरकार अपनी ओर से पतास वाग रुपे के नुक्रा रासी और परिवार के सदस्य को सरकारी नौकरी देने की विवस्ता भी करती है आधम सब इस बात को जानते हैं कि जैसे आधने प्रदेश चेत्र में भारत आत्म निर्भरता के लख्ष्य को प्राप्त किया है ऐसे ही सेना के हत्यारों और सादोर समान में भी आत्म निर्भरता और मेकी निर्भिया की इस तरकल्प्रना को हम साकार कर सके या औसार या प्रदर्शनी हमें उसका एक औसार भी प्रदान करती है हम सब इस बात को जानते हैं कि 2018 में जब अप्तर प्रदेश ग्लोग में हम लोगों ने इन्वेस्टर समिट किया था उस इन्वेस्टर समिट में प्रभान मंत्री जी ने देश के अंदर दो डिफेंस मैनिफेक्चरिंग कोरिडोर की गोस्णा की थी जिन में से एक कमिल नालू में और दूसरा देश के हिलेस्टर उत्तर प्रदेश में अस्तापित हो रहा है और मुझे प्रसंदता है कि फरवरी 2020 में प्रभेस की राज़दानी में आयुजित हुए जिफेंस एक्सपो के उस भब्यायुजन में जिसमें देश और दुनिया ने भार्पी सेना के गोरव को उसके सौर और प्राकरम को नस्दीक से देखने का उसर प्राप्त हुआ था उस आउसर पर अने प्रस्ताव तर्देश के डिफेंस मेनिफेक्टरिंग कोरीडोर के ले उस तर्देश साशन को प्राप्त हुए है जिनमें लखनों में प्रमोस मिसाइल के लिर्मान की कारवाई जासी के डिफेंस कोरीडोर के धोर्ड में हमें भार और डाइनमिक्स के बड़े कारेक्रम वहां के लिए स्विकत हुए कानपूर अलिगर के नोट में पहले से ही जितनी भूम्य मारे पास आरक्षित थी वे सभी आवंटिक हो करके अब प्रोडक्शन के लिए भी अपने आपको तयार कर चुकी है यहीं हम लोग आज सेना के सादों सामान और सेना के हत्यारों की आपूरती में भारताच आत्मनिर्भत्ता का लक्षिन केवन प्राप्ट किया है बलकि दुनिया के तमाम देशों को भी आज हम उस सप्लाई चेन के साथ जोड़ने में हमें सपलता प्राप्ट हो रही है यह एक द्या नई सुरुवात है और इस नई सुरुवात के लिए मैं आजनिये प्रहान मंत्री जी आजनिये रक्षा मंत्री जी के प्रभी हिर्दे से आभार वेक्षे करते हुए भारती सेना को लिवंतर आउस्टा के लूप तैयार करने की जो वर्तमान नए भारत की रणी भी है वह सर्वताओ प्युक्त है क्योंकि ससक्त सेनाई एक सुरक्षित और संप्रभु राज्त की परिकल्पना को साकार कर सकती है पुरे तेर सवास्यों की भावनाएं अपने सेना के साथ सजय जुड़ती भी दिखाई देती है यही नहीं मार्च 19 में अमेठी में भारत और रूस के स्वयूट उपक्रम इंडो रस्यम राइबल ट्रावेट लिम्टेट को भी प्रभान मंत्री जी ने जहां देश को समर्पित किया वहीं साथी साथ H.E.L. और्नेंस नेक्ट्रिया भारत इलक्टोनिक्स लिम्टेट आदी काया भी उत्तर प्रदेश में इस दिख्टे सेना की दिख्टे त्यंत महित्वपूर्ण भूमिका का निर्वान कर रही है योग्य और तक्स जवान भारती सेना को प्राप्त हो इसके लिए भी हम सब को याद रखना होगा कि उत्तर प्रदेश और अज्य है जिसने अपना पहला सेनिक स्कूल देश को दिया था उन्निस सो साथ में और उत्तर प्रदेश के सेनिक स्कूल को एक वहरो प्राप्त है कि सेना के सरोत्य समान प्रम्बीर चक्र लखनों सेनिक स्कूल के ही एक चाप्र कैप्टन महमोज बांडे को उन्निस सो निन्यानवे में अपने अप्रिदम सौर्य और प्राकर्म के ले भारती सेना ने प्रदेश स्कूल का नाम पर नभी कैप्टन महमोज पांडे के नाम पर ही इस लख करके अपने युओं के ले चात्रों के ले सेना के को जानने और सेना के साथ सम्मान के साथ अपने कैरियर को आगे बढ़ाने का एक उसर भी प्रदान किया है आग मुझे पताते हुए पुसंता है कि हम राज्य सरकार की ओर से वर्तमान में पांचवे नए सेनिक स्कूल के निर्मान की कारवाई को उत्वस्तर पर आगे बढ़ा रहे हैं और मुझे कल ही गौरकपुर में निर्माना दीन सेनिक स्कूल को रिविक्षन करने के लिए भी जाना है इसके साथ ही पुर्दान मंत्री जी ने बेश के अंदर सो नए सेनिक स्कूल स्कापिट करने के जिस अभियान को अपने हातों में लिया है और मैंसे उत्तरदेश सोला सेनिक स्कूलों के प्रस्ताओं को पहले ही भेंच चुका है अभी मैं तीन दिन पहले बिंदावन में गया था देश का पहला पालिकाओं के लिए सेनिक स्कूल का सुभारंग माने रख्सा मंत्री जी के साथ में मैंने बिंदावन की धर्टी पर संवित खुलम में प्रारंग किया है यानि सेना में जिसकी स्कूला प्लखनों से वही थी कि पालग के साथ-बालिकाओं को भी हम लोग इसने प्रसिप्सित करेंगे हम लोगों ने लखनों सेनिक स्कूल से इसकी सिरुवाद की और आख देश का पैरा वालिकाओं का सेनिक स्कूल भी उत्तर प्रदेश में प्रारंबो हो चुका है इसके साथ भी मुझे बताते वे प्रसंता है कि किस्वी सभी की जनाटियों के इंडूप पीर सपोतों के प्रसिक्स만 और उनके सिक्षण के लिए राश्पी रक्सा ब् enforce गयाले के स्ताअपना आगधने प्लाह नमंत्री जी के दारा पहले किजा चुकी है और राश्पी रख्सा बिस्वीड गयाले अपना एक परीसर लगना ने भी खोल चुकी है जिसे डॉक्टर सखुंतला मिस्रा राश्टिय पुनरवास विश्विद्याले में हमने आवस्ताई कैंपस प्रणान किया है मुझे पुरा विश्वा से की राश्टिय रख्षा विश्विद्याले के लखनो परीसर की अस्तापना सुरक्सा बलो में जाने के जुद हमारे युवाओं को इस शेत्र में सुरक्सा शेत्र के कौसल बिद्धी में एक नए युक्ती सुरवात करेगा जो हमारे युवाओं के लिए सेना में एक स्थांदार केरियर का आगे बढ़ाने का एक बहतर विकल्ट साबित हो सकता है आज के सौसर पर जब हम साथ यहां पर एक अप्र होए हैं सेना में सामिल होने के लिए जो कमाब प्रकार के नए कारिक्तरम आगे बढ़े हैं मुझे पुरा विश्वास है कि हम लोग भारतिय सेना के साथ मिल करके इन सभी कारिक्रमों को पुरी प्रतिवत्ता के साथ आगे बढ़ाने का कारिक करेंगे सेना के सेना दिवस के आउसर पर आगामी पंद्रा जन्वरी को जो कारिक्रम प्रदेश की राज़दानी लखुमा में होने जा रहा है राजे सरकार में पहले ही इसने अपना पुरा सयोग देने की प्रतिवत्ता तोहराई है और मैं एक बार फिर से भारतिय सेना को अपने इस सबलता मायोजन के लिए अग्रिम बढ़ाई देते हुए अपनी सुपकामलाई देता हूँ और अपने सभी बहात्तम ज़वानों के स्कार्थ के लिए अस्वस्त करता हूँ इस पुरा भारत उनके साथ मैं है उनके सौर और प्राकर्म की गाता का स्मण करता है और उन्हें हर संभव सयोग देने के लिए अपनी प्रत्वत्ता को पूरी जवाब जई के साथ आगे बढ़ाने के लिए कारे करने का इच्छुग होगा आपके इस उसर पर मैं इस प्रदर्शनी के पुद्गाटन कारिक्तरम के उसर पर आपके अपनी सुक्ताना ये देता हूँ धन्यबाद जैहिंद किवो जपूर्टन कуют क्पारिक्तरम के बढ़ाने जश्झ सुक्ताना